नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. शनिवार के दिन कुछ विशेष कार्य हैं जिनको करने से शनिदेव की कृपा बरसती है और कुछ ऐसे कार्य हैं जो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, वरना शनिदेव हो जाते हैं नाराज। तो चलिए आज जानेंगे विस्तार से सरसों के तेल का महाप्रयोग जो आपके जीवन की हर मुश्किल से आपको बाहर निकालेगा। खासकर अगर साढ़े साती ढैया ज़्यादा परेशान कर रहा हो तो ये प्रयोग जरूर करें, आपको लाभ होगा। हमारे जीवन में जब परेशानियां बढ़ जाती है तो हम सीधे ही शनिदेव के शरण में आ जाते हैं, क्योंकि बुरे ग्रहों की जो चाल है, जो बुरे दिन हैं, उनसे बचने के लिए शनिदेव के शरण में आना सबसे बड़ी बुद्धिमानी मानी जाती है। वैसे आप अगर हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं तो आपकी परेशानी यूं भी शनिदेव के कृपा से, हनुमान जी की कृपा से शनिदेव की जो भी परेशानी है, पीड़ाएं हैं, वो समाप्त हो जाती हैं। लेकिन अगर हम शनिवार के दिन थोड़ा सा भक्ति भाव से शनिदेव के शरण में आकर उनके इच्छा अनुसार कुछ कर्म करें तो उसके अच्छे फल मिलते हैं। आज हम आपको शनिवार के दिन तेल के कुछ विशेष चमत्कारी प्रयोग बताएंगे जो आपके जीवन को संवार सकता है। जीवन के चाहे वो नौकरी वाला पार्ट हो, यानी जॉब में परेशानी हो, व्यवसाय अच्छा नहीं चलता हो या धन की मुश्किलें हो, हर परेशानी को दूर करता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि शनिवार के दिन क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए। एक बात हमेशा ही याद रखिए, अगर आपकी ग्रह दशा नक्षत्र बुरी दशा में चल रही हो, ग्रह नक्षत्रों की बुरी दशा चल रही हो, आप संकटों से घिरे पड़े हैं, या फिर हो सकता है कि आप कई दिनों से या कुछ समय से समस्याओं से घिरे हुए हैं, एक के बाद एक संकट आ ही जा रहे हैं, धन संपत्ति में भी संकट है, स्वास्थ्य में संकट है, हर तरफ से परेशानी। तो कभी-कभी ये भी होता है कि कभी कोई तुरंत जो तांत्रिक क्रिया है वो लोग कर देते हैं, काला जादू कर देते हैं, और उनसे निजात पाने के लिए भी छोटा सा प्रयोग शनिवार के दिन किया जाए तो उन तमाम परेशानियों से आप मुक्त हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले एक बात याद रखिएगा, हनुमान जी की शरण में जो रहता है ना, उन पर कभी भी किसी तरह का तांत्रिक क्रिया या किसी तरह का कोई कर्मकांड असर नहीं करता। दूसरी बात, एक नियम बना लें, हर शनिवार की सुबह और रविवार, शनिवार और रविवार दोनों ही दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर झाड़ू लगाने के पहले पानी डाल दें, फिर झाड़ू लगाएं। यानी आप रोज झाड़ू लगवाते होंगे फिर पानी डलवाते होंगे, लेकिन शनिवार रविवार के दिन उल्टा करें, पहले आप पानी डलवाएं फिर झाड़ू लगवाएं। ऐसा करने से अगर किसी ने कोई भी तांत्रिक क्रिया आपके, आपके घर के ऊपर किया होगा, वापस उसी के पास चला जाएगा।
दूसरी बात, एक नियम से सुबह शाम दोपहर जब भी मौका मिले कम से कम एक बार हनुमान चालीसा जरूर पढ़ें। अपने घर में सुबह शाम शंख आप खुद नहीं बजाते, कोई भी एक व्यक्ति सुबह शाम तीन तीन बार शंख जरूर बजाए, यानी तीन बार की ध्वनि निकालना है आपको, एक दो तीन। तो इस तरह से जानी अनजानी जो कोई अनहोनी होने वाली है वो नहीं होती, वो टल जाती है। बुरे ग्रहों का प्रभाव समाप्त हो जाता है। और अगर शनिवार के दिन आप पीपल के पेड़ में एक लोटा जल में एक चुटकी काला तिल, थोड़ी सी मिश्री डालकर, संभव हो तो थोड़ा सा दूध डालकर अर्पित किया करें हर शनिवार, तो बड़े से बड़ा ग्रह भी आपको छू भी नहीं सकता, टल जाता है। बहुत सिंपल प्रयोग है, आप इसको कर सकते हैं, बहुत सिंपल है, कभी भी कर सकते हैं। आपके घर से कोई भी एक व्यक्ति कर लेता है तो भी अच्छा है। अब मान लेते हैं आपके घर से पीपल का पेड़ बहुत दूर है, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में आप भगवान सूर्य को ही एक लोटा जल में एक चुटकी काला तिल डालकर अर्पित किया करें। वैसे तेल बहुत तरह के होते हैं, लेकिन आज जो हम प्रयोग बताएंगे वो शनिदेव का ही तेल, सरसों के तेल का प्रयोग होगा। लेकिन इसके पहले एक और बात जान लें, अगर आप हनुमान जी को चोला अर्पित करें तो सरसों तेल में मत कीजिएगा, या तो चमेली का तेल में कीजिएगा, या फिर घी में सिंदूर मिक्स करके उनको, उनके बॉडी पे जो सिंदूर का लेप लगाइएगा उसको चोला अर्पित करना कहते हैं। इससे आपके जीवन में कितना भी बड़ा संकट हो वो टल जाता है। ये प्रयोग मंगलवार शनिवार के दिन करें तो बेहतर होगा। एक बात हमेशा ही याद रखिएगा, शनिवार के दिन दूध और दही बिना मीठी वस्तु डाले मत खाइए, यानी सादा मत खाइए। जब भी खाइए उसमें चीनी या गुड़ डालकर। बरगद के पत्ते पर आटे का दिया जलाया जाए और हनुमान जी के मंदिर में रखा जाए तो ऐसा करने से किसी भी तरह का मांगलिक दोष हो कट जाता है और शनिदेव की कृपा भी बरसती है। अब हम चूंकि आज तेल की ही बात कर रहे हैं, इसलिए एक छोटा सा प्रयोग और जान लें। अगर शनिदेव की कोई भी पीड़ा हो, जैसे आपकी नौकरी आपको नहीं मिल पा रही, लाख प्रयास के बाद भी जॉब प्राप्ति में बाधाएं आ रही है, लाख प्रयास के बाद भी ना तो नौकरी मिलती है ना व्यापार अच्छा चल रहा है, आप परेशान हैं, तब क्या करेंगे? तब शनिवार के दिन एक छोटा सा प्रयोग करें। देखिए, चना, चना तो आपको पता होगा, जिसको हम काला चना कहते हैं, ब्राउन वाला जो चना है, उसको शुक्रवार के ही दिन भिगो लें पानी में। अब शनिवार के दिन कढ़ाई में सरसों का तेल डालें, गर्म कढ़ाई में सिर्फ सरसों का तेल, उसमें आपको चना जो आपने भिगो कर रखा है उसमें डालकर दो चार बार उसको चला लें। इसमें मसाले वगैरह कुछ भी मत डालिएगा, कुछ नहीं, नमक भी नहीं डालना है। अब इस चना को किसी भी पशु को, आप पंछी को जो भी मिले उसको खिला दें।
ऐसा करने से नौकरी में जो भी समस्या है, परेशानी है, वो समाप्त हो जाएगी और नौकरी पाने में जो अड़चने हैं वो समाप्त होकर आपको एक अच्छी जॉब मिलेगी, आपका व्यवसाय अच्छा चलेगा। ये बहुत सिंपल उपाय है, लेकिन पकाना है सरसों के तेल में, यह बात आप याद रखिएगा। देखिए, वैसे कहा जाता है शनिवार के दिन अगर आप छाया दान करें तो फिर ऐसा करने से आपके जीवन की शनि की पीड़ा शांत हो जाती है। कैसे करेंगे? शनिवार के दिन देखिए, ये छाया दान तब करें जब कष्ट बहुत ज़्यादा हो। तीन शनिवार लगातार करने का विधान है। और जब आप छाया दान करेंगे तो स्टील की कटोरी लीजिएगा, नया कटोरी या पूजा की कटोरी भी आप ले सकते हैं। कटोरी के साथ ही आपको दान करना है, स्टील की कटोरी लेना है, याद रखिए। अब इसमें सरसों का तेल डालें। शुक्रवार की रात अपने सर के पास रखकर सो जाएं। शनिवार की सुबह स्नान वगैरह कर लें, इस तेल में अपना छाया देखें, फेस देखें, फिर इसको किसी को कटोरी के साथ तेल को दान कर दें। कोई ना मिले तो कहीं पास के मंदिर में रखा है। इसको छाया दान कहते हैं। या कोई आपको मिल जाए तो अच्छी बात है, आप मंदिर में रख दें कटोरी के साथ ही। शनिदेव का मंदिर हो तो वहाँ भी रख सकते हैं। कम से कम तीन शनिवार लगातार कीजिए, शनि की पीड़ाओं से मुक्ति मिल जाएगी। वैसे तो शनिदेव का मंत्र भी हर कोई जप करता है, ओम सं शनिश्चराय नमः, बिल्कुल साधारण मंत्र है। और इस मंत्र का जप अगर आप लगातार करें रोज शाम के समय, याद रखिए, तो आपके जीवन में कहीं कोई तकलीफ नहीं रहती। देखिए, तेल का बहुत सारा टोटका होता है जो आपके जीवन के हर कष्ट को मिटाता है। और शनिवार की शाम पीपल के नीचे अगर आप सरसों के तेल का दिया जलाते हैं, उसमें दो चार काली उड़द के दाने डाल देते हैं, तो ऐसा करने से भी ग्रहों की पीड़ाएं शांत होती है। शाम के समय अपने घर में कपूर और लौंग जलाकर पूरे घर में दिखाइए और फिर जब ये शांत हो जाए, ठंडा हो जाए, तब आप इसको पानी में डालकर अपने घर के मुख्य दरवाजे पर छींटा डाल दें। ऐसा करने से किसी भी तरह का कोई भी परेशानी अगर आनी है, मुसीबत, तो वो टल जाती है, बाधाएं टल जाती है और आप लोग सभी बहुत अच्छे से लाइफ जीते हैं। बहुत सिंपल प्रयोग है, लेकिन एक बात और जान लें, कभी-कभी क्या होता है कि नज़र दोष बहुत बुरे तरह से लगता है, घर परिवार में लोग तबाह हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। तब शनिवार की रात सोने के पहले एक कटोरी में थोड़ा सा तेल ले लें। अब इस तेल को आप अपने सर से कटोरी के साथ ही तेल लेकर तीन बार उल्टा वार लें और घर से बाहर निकलकर आप साइड में कहीं डाल दें। ज़्यादा तेल नहीं लेना है, थोड़ा सा लेना है, एक चम्मच। कटोरी को नहीं फेंकना है, कटोरी लेकर चले आइए, तेल थोड़ा सा वहाँ पर गिरा दें, पीछे मुड़कर मत देखिएगा। तो ये तो थी सरसों के तेल का प्रयोग, लेकिन तेल का एक और प्रयोग किया जाता है। तेल जो है ना, शनिवार के दिन तेल का एक दीपक अपने घर के मुख्य दरवाजे पर जलाना मत भूलिएगा, क्योंकि ये दिया आपके पितृदेवों को संतुष्ट करेगा, जीवन की नकारात्मक शक्तियों को दूर करेगा और जीवन में हमेशा ही खुशियों को भरेगा। तो शनिवार की शाम सरसों का तेल जरूर लगाएं, आपके ग्रह पीड़ा शांत रहेंगे, मुश्किलें कम होगी। संभव हो तो घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ घर सरसों के तेल का दिया जरूर लगाइए। मिट्टी का दिया हो तो अति उत्तम। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सबका भला हो सके। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे। कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें।